क्यों नहीं है क्यों नहीं है क्लास का पता ही नहीं चाला लुकुद क्यों मैसेज नहीं पड़ते हैं जब भगवत गीता नहीं होनी चाहिए आप कोलेज में जाते हैं स्कूल में जाते हैं तो जो सब्जेक्ट पढ़ते हैं उसकी बुक होनी चाहिए कि नहीं है तो प्रेजेटेशन से तो यूजी करना है लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा ना बीच बीच में ऐसा कोई दो गीता ही नहीं है लेकिन लेकिन ही आए हूं तो हमने कहां तक पड़ा था तीस नंबर ये पगड़ाएंगे मुझे वाहर पगड़ाएंगे ब्लेक प्रजेक्टर वणन करेंगे अरी बहुत तो लास्ट जो था थर्टी नमर वर्स हमने पड़ा कि अर्जुन जो है कुछ आर्गुमेंट देते हैं कि मैं यूद नहीं करों क्यों यूद नहीं करना चाहते हैं तो पहला आर्गुमेंट क्या दिया है first argument right this is the first argument out of compassion आज हम यह जो थर्टी लास्ट जो वर्स था इसमें क्या बता रहें कि अर्जुन के अंदर यह जो कमपेशन आया है यह किसके वज़े सहाई भगवान की इच्छा से आया है अदर वाज यूद बहुत सार लड़े हैं आज से ऐसा पहला नहीं वाज कि अर्जुन यूद नहीं लड़े थे बहुत सार यूद लड़ चुके हैं लेकिन आज ही क्यों ऐसा हो रहा है इससे पहले तो यूद किया है ना तो कहरें कि ये भगवान की क्रिपां से आया और जिससे कि वो अपने आपको भूल गया कि मैं हूँ कोन मेरा करता हुए क्या है और जा बहुत जादा उसको अटेच्मेंट हुआ अपनी प्रिवार के प्रती पहले प्रिवारवाल से यूद किया है विराट का जो यूद हुआ था वहाँ भी सबसे लड़ा ही था अभी भी लड़ रहा है तो जनले होता क्या है कि हर वैक्ती जो है अपने फायदे के बारे में सोचता है कि इसमें मेरा क्या फायदा है लेकिन उसका जो वास्तिक फायदा कि इसमें है और जनले है अपने बारे में सोचता है तो क्या होना उसको फिर दुख जहिलने पड़ते हैं नेक्स्ट थर्टी फर्स्ट वर्स से हम स्टार्ट कर रहे हैं सेकंड आर्गुमेंट अर्जुन जो दे रहे हैं वो है लोस ओफ एंजोईमेंट मजा नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा सुनिए क्या कहते हैं ना चा श्रियो अनुपरश्यामी हत्वा सवजनम आहवे ना कांग से विजयम क्रिष्ण ना चा राजयम सुखा नीचे हे क्रिष्ण इस यूद में अपने ही सुजनों का वद करने से ना तो मुझे कोई अच्छाई दिखती है और ना मैं उससे किसी प्रकार की विजय, राजय या सुख की इच्छा रखता हूँ तो बताने कि अरजुन ने पहले भी यूद किये हैं लेकिन इस यूद में और पहले के यूद में क्या अंतर था विराट का यूद किया था तब भी पांड़ो अकेले कोर्वो के साथ यूद किया था पर वहाँ एक बात थी कि उनको मारना नहीं पड़ा था लेकिन यहाँ जब तक मारेंगे नहीं तब तक यूद में विजय नहीं होंगे तब तक केवल गायों को वापिस लेके आना था जब वो गाये विराट के राजा के लेके जा रहे थे तो इसलिए यहाँ थोड़ा सा डिफरेंस है कि मैं किसी प्रकार की विजय राजय या सुख की इच्छा नहीं रखता और इसलिए मुझे ऐसा यूद करन में कोई अच्छाई दिखाई नहीं दे रहे है जब अपने ही लोग को मारना पढ़ रहा हूँ और यहाँ पर एक सब्द आया है श्रियो श्रियो दो चीज़े हैं एक होता श्रियस एक होता प्रियस प्रियस होता है लग तुरंत जो लाब मिलने वाला है प्रियस और श्रियस होता है जो लोग ट्रम गोल एक है सो ट्रम गोल अच्छीव करने पर आपको क्या मिलेगा कि लोंग ट्रम गोल अचीव करने पर क्या मिलेगा तो जो प्रेस है वो सो ट्रम गोल और श्रेस क्या है लोंग ट्रम गोल तो कहा है श्रेस जो मैं जब कोई कल्यान या कोई लाब दिखाई नहीं दे रहा है in future हो सकता भी लगे कि मैं युद्य करूंगा तो मैं कुछ फायदा हो बट इन दा फ्यूचर मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है किम नो राज्यन गोविंदो किम भोगे जिवितेन वा ये साम अर्थी कांक्सितम नो राज्यम भोगा सुखानी चाई ता इमे अवस्तिता युद्धे प्रणास तक्त्वा धनानी चाई आचार्या पित्र पुत्रास्त थे उचे मात्पिता महा मातुला सवसुरा पुत्रा शाला सम्वदिन सथा एतान नहंतो में च्छामी ग्रतो अपी मदुसूदना अपी तरे लोग के राज़से हेतो किमन मही कृते निहत्ते रधात राष्टा का पृत्ती स्याजनादना हे गोविंद हमिराज्य सुख अथ्वा इस जीवन से क्याला क्योंकि जिन सारे लोग के लिए हम उन्हें चाहते हैं वे ही युद भूमी में खड़े हैं हे मदुसूदन जब गुरुजन, पित्रगण, पुत्रगण, पितामा, माता, ससुर, पोत्रगण, साले और अन्य सारे समंदी अपना अपना धन और प्रान देने के लिए तत्पर हैं और मेरे समक्स खड़े हैं तो फिर मैं इन सब को क्यों मारना चाहूंगा भले ही वे मुझे क्यों न मार डालें हे जिवों के पालक मैं इन सबों से लड़ने को तैयार नहीं भले ही बदले में मुझे तीनों लोग क्यों न मिलते हों इस प्रित्वी की तो बात ही छोड़ दें बला देत राष्ट्रे के पुत्रों को मार कर हमें कौन सी प्रसंता मिलेगी तो ये अर्जन बता रहे हैं की आप कहरे हो कि युद करो युद किसलिके करना है ताकि हमको भना राज trait प्राप्थ हो जाए इसी के लिए यूद चल रहा है करें राज्य की बाद छोड़ दो मैं तो पूरी का प्रित्री का राज्य मिल जाए तो भी मैं युद नहीं करना चाहता और प्रित्री की बाद तो छोड़ दी जाए मुझे पूरे अगर सारे लोकों का भी राज्य मिल जाए तो भी मैं युद नहीं करना चाहता क्योंकि कोई वैक्ति कुछ भी कारे करता चाहे वो धन कमाता है चाहे वो कुछ ऐसा बड़ा काम कर राक Whew बारे में उसका नाम आए, लोग उसको जाने किसलिए करता ता कि किसी को दिखा सके कोई तो होना चाहिए अब सारे घरवाले मरी जाएंगे तो दिखाऊंगा किसको मज़ा नहीं आएगा loss of enjoyment मज़ा खतम कोई बचेगा है ने किसको दिखाना है मैं राजज़ में ऐसी घाज़ में बैट गया लेकिन सामने कोई बैटने वाला ही ने क्या फाइदा राज़ा बना दिया लेकिन प्रज़ा ही ने तो हमारा पूरा परिवाद ही नष्ट हो जाएगा तो उससे का क्या फाइदा इसलिए मैं युद नहीं करना चाहता तो भगवान के अलग अलग नामों कवचान कर रहे हैं इसमें कहते हैं गोविंद गोविंद सब्द करत क्या होता है गायों को रखवाला गोविंद सब्द के दो अर्थ हैं जो गायों को और इंद्रियों को आनन देने वाले हैं और अर्जुन कहना चाह रहे हैं कि मेरी इंद्रिया कैसे संतुष्ठ होंगी है गोविंद यदि मैं अपने प्रिवार वालों को माहर दोंगा तो जाने लोग यही सोचते हैं न कि मेरे को क्या फायदा मैं कैसे आनन ले पाऊंगा तो अर्जुन भी इसी मानसित्ता को यहां पर दिखा रहे हैं और वो कहरें कि कई बार लोग कैसे हम अपने लिए नहीं करते हैं तो समाज के लिए कर रहे हैं हम तो देश के लिए कर रहे हैं लेकिन अगर समाज देश की बात की जाए, तो अपरबाजी कहते हैं, उसको extended sense gratification, sense gratification मतलब अपनी इंद्रितप्ती, और extended मतलब थोड़ा विश्थित कर दिया जाता है उसे इंद्रितप्ती को, अच्छा मेरे को अपने परिवार के लिए करना है, अपने लिए नहीं, मैं तो परिवार के लिए चाहता हूँ, परिवार के लिए नहीं मतलब समाज के लिए चाहता हूँ, समाज के लिए नहीं मतलब देश के लिए चाहता हूँ, तो ये क्या है, इंद्रितप्ती ही है, अब माल लग कोई भारत में है, भारती है, तो उसका क्या है कि भारत महान है जंडा उच्छा रहे है हमारा अब वही वैक्ती का अगर जनम किसी दूसरी कंट्री में होगा तो वो क्या करेगा अब भारत का नहीं करेगा वो जहां का है वहीं का करेगा तो यह था चेंज होता जाता है जहां उसने जनम लिया भूमी से या जनम भूमी से क्या हो गया उसको आसक्ती हो गया तो यह भी उसकी ही इंद्रिति थी लेकिन थोड़ी सी विश्थत्री तुरूप से थे ब्रौड माइंडिड है हमारा संस्कृत्ति क्या है वसु देव कुटुम्बकम इसका अरत है पूरा प्रिथ्वी जो है वह हमारा प्रिवार है कुटुम्ब कुटुम्ब वोलते हैं प्रिवार को पहले क्या होता है का कंबाइंड जो प्रिवार होते हैं पूरा कुटुम्ब इकठा पूरी प्रिथ्वी प्रिवार है लेकिन यहां नहीं मैं इस देश का हूं मेरे को यह वाला जो है यह अच्छा लगता है यह मेरा देश यह भी इंद्रे तिप्ती ही है तो किरें ऐसे है गोविंद मेरी जो इंद्रियों को आनन देने वाले हैं आप तो लेकिन मुझे तो इसा कार्या करने से आनन प्राप्त नहीं होगा दूसरा मधु सुधन मधु सुधन जो की मधु नामक असूर का वद किये हैं हवान का नाम आया है मधु सुधन स्लोक संख्या 34 में तो मधु सुधन कौन थे मधु और कैटब दो असूर थे जो पृत्वी जब स्टार्टी में हुआ तब ये दो असूर थे इतने पावरफुल थे कि ब्रह्मा जी भी कुछ कर नहीं पा रहे थे तो भगवान प्रकट हुए और भगवान को देख करके लोग बोले हमें तुम अच्छे लगे तुम कुछ वर्दान मांगो हमसे तो भगवान बोले ठीक है तो ये बताव तुम लोगो मरोगे कैसे तो फिर उन्होंने अपनी मृत्व का खुद ही उपाय बताया भगवान ने उनको मारा तो अरजुन कह रहे हैं कि आपने मधु नाम अच्छु को मारा था पर आप मुझे क्यों मारना चाहते हैं मैं अच्छु थोड़ी हूँ मैं तो आपका दोस्त हूँ भक्त हूँ आप मुझे क्यों मारना चाहते हैं मुझे ऐसा काम करवा करके आप मुझे मारना ही चाह रहे हैं सलग रहा है और तीसरा नाम आया है भवान का जनार्दन जनार्दन का अर्थ होता है जो जन जन मतलब व्यक्ति और अर्दन मतलब कस्ट चो लोग के कस्टों को दूर करने वाले हैं लेकिन यहां पर जन कह रहे हैं कि आप मेरे कस्टों को बढ़ा रहे हैं मुझे से ऐसा कारिय करवा करके तात्र में वाज़े लिखते हैं कि भगवत भगत दुष्टों से प्रतिशोद नहीं लेना चाते किन्तु भगवान दुष्टों द्वारा भगत के उत्पिड़न को सहन नहीं कर पाते भगवान किसी वैक्ति को अपन इच्छा से चमा कर सकते हैं किन्तु यदि कोई उनके भगतों को हानी पहुचाता तो उसे चमा नहीं करते यदि भगवान के प्रति को अपराद कर दे न एक वैक्षन भजन में गाते हैं कि हरी स्थाने अपरादे तारे हरी नाम यदि भगवान के प्रति को अपराद हो जाए तो भगवान का नाम लेकर के अपराद से मुक्त हो सकते हैं लेकिन यदि किसी भक्त के प्रत्यपराद हो जाए तो कोई उपाए नहीं है उसी भक्त के पास जाकर किछमा मांगना पड़ेगा जब तक वो नहीं करेगा तब तक मुक्ती नहीं मिलते हैं ऐसी एक राजा थे अम्रिष और एक दुर्वासा मुनी का नाम सुना होगा तो दुर्वासा मुनी शिवजी के उतार हैं तो उनी की तरत्रा जल्दी करोध करते थे खुश हो जाते हैं तो वर्दान दे देंगे और नराज कर दिया तो स्राप दे देंगे दुरासा मुनी जाते हैं मरिस महराज के पास और उस दिन था दो आदसी का दिन तो पुरा फास्टिंग किया था निर्जला फास्टिंग किया था अब क्या होता है कि फास्टिन जब करता है एक अधस्षी का तो अगले दिन क्या होता है उस टाइम के बीच में आपको पारन करना होता है जिसमें नेजला एक अधस्षी किया है तो थोड़ा सा पानी की एक-दो बूंद ले लेगा तो उसका ब्रत पूरा हो जाएगा अब जब दुरासब उनी पहुंचे बोले कि फुराल ब्रेकफास्ट त्यार करो हम थुड़ा नहाद हो के आते हैं और यह अकेले नहीं आते हैं इनके साथ में हजारों शिशे रहते हैं एक दो नहीं तो फिर यह दुरासब उनी वहाँ जब पहुंचते हैं तो लेट हो रहा था पान का टाइम जा रहा था तो अमरिश महाँ ने पूछ लिया रामनों से क्या करूं है क्योंकि कोई घर पे आया है तो पहले उसको खिलाना जरूरी है खुद नहीं खा सकते तो उने का कोई बात नहीं आप दो बूंद पानी ले लो तो आपका हो जाएगा उससे आपका कोई भी धर्म भस्ट नहीं होगा लेकिन दुरासब उनी को पता चल गया कि ये तो भाईया पानी ले लिया हमारे से हमें दिये भी ना हमने तो भी पानी भी नहीं पिया हम तो ना दो करके पहुंचे नहीं तो दुरासब उनी नहीं को श्राब दे लिया क्या दिया कि अपने जटाएं थी लंबे लंबे बाल उसमें एक जटा उखाड़ी धर्ते पटकी और उसमें से राक्सरी पैदा हुई और राक्सरी को बोला जाओ उसको खा जाओ कितना बड़ा प्राद कर दिया अब राक्सरी जब खाने के लिए जाती है अम्रिज महाज कुछ नहीं करते हाज जोड़ के खड़ें के बड़ें पर भगवान से ये सहन नहीं हुआ उन्हें अपना सुदस्ण चकर भेज दिया सुदस्ण आया तो ये जो राक्सरी थी पहले तो इसको उड़ाया और फिर दुर्वासामूनी के पीछे भागा अब दुर्वासामूनी देखा सुदस्ण आराज के कोई लाज नहीं भाग रहा है दुर्वासामूनी भाग रहे हैं सुदस्ण पीछे पीछे हर जेगे पहुंचे सुदस्ण लोक में पहुंच गए ब्रह्मा जी के पास पहुंचे शीर जी के पास पहुंचे बोले हम नहीं कुछ कर सकते हैं बहुन विश्णु के पास पहुंचे जो बहुतने मैं भी कुछ नहीं कर सकता है। बोलें आपका ही तो है ये है मेरा लेकिन तुमने गड़बड कहीं और किया। तो अंब्रिष महाज के पास जाके छमा मांगा और वो छमा कर देंगे तबी बच सकते हो नहीं तो कोई इसोलुशन नहीं है तो फिर वो दुरौसमुनी अंब्रिष महाज के पास आए और उनसे छमा मांगा तब सुद्रसन वापिस गया तो यहां पर बताने कि हम भी अर्जुन की तरह मोगरस्त हो जाते हैं शरीर के प्रती परिवार के प्रती समाज के प्रती और जहां डिसिजन लेना हो कि हमें अगर दो चीजे हैं भावान के लिए कुछ करना है या अपने लिए कुछ करना है तो हम किसको चूझ करते हैं अपने लिए यहां तक की व्यक्ति इस बात को स्विकार करता भी है, मानता भी है, लेकिन प्रैक्टिकली उस चीज़ को समझ नहीं पाता है, कोई वेक्ति बहुत जाद बिमार है, दोक्टर पाज जाते हैं, तो क्या सोते हैं, डोक्टर भगवान है, डोक्टर बचा लेगा, लेकिन अच्छेश अच्छा पीली गोली दे देगा उससे भी ठीक हो जाएगा उसको ठीक होना है तो और नहीं होना तो अच्छे से अच्छा डॉक्टर हो अच्छे से अच्छी मेडिशन हो जब कोरोना आया था क्या हुआ मेडिकल के छेत्र में देखा जाए थे कौन सी कंट्री सबसे आगे है इटली अमेरिका ये जो है काफी आगे हैं मेडिकल डिपार्टमेंट में लेकिन सलसे जाए प्रोबलम कहा था उनी जगे पर था इंडिया में तो फिर भी काम चलाई रहे थे जुगाड करी रहे थे इंडिया में तो कुछ ने कुछ करके अपना जो भी कर लो लेकिन वो जिनके पास मेडिकल सुधाएं सबसे बेस्ट है उनके हाथ खड़े हो गए थे क्या कर लिया भागवान एक चोटा सा वारस भेजे उसको हैंडल नहीं कर पाए अगर आज के टाइम पर हिरनक सिपू और हिरनक सा जाए तो क्या होगा चोटा सा वारस नहीं संभाल पाए तो उनको कहां संभालेंगे कितनी गोलिया ठोकते रहो ये मिसाइल से उड़ा दोगे तब भी कुछ नहीं होने वाला है अगर बता है कुम कंड कैसा अदमित था खा जाता पूरा अस्त अस्त भी खा जाता था मिसाइल को ऐसे मुझ के अंदर कर जाएगा कर लो क्या करोगे हम मानते तो है इस बात को समझते हैं लेकिन प्रैक्टिकली जब जीवन अप्लाई करने की बात आती है जब किशी वैक्ति की मृत्यू होती है समसाने खाट में जाता है और वहां जाए क्या होता है क्या बोलते हैं सब राम नाम सत्य है केवल उसी टाइम पर याद आता है वो बहार आते ही बस भूल गया अब अच्छा वो क्लास में आना है दूसरा मैच खेलने जाना है मैच देखने जाना है इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा है कोई तो क्या करेंगे क्लास में नहीं आएंगे क्लास में नहीं आएंगे समझ रहे हैं मैच देखने जाएंगे क्यों भगवान के बारे में तो फिर सुन लेंगे क्या बात है पर मैच नहीं जाना साहिए तो अरजन यह सोच रहा था कि मजीद जाऊंगा और फिर भी मुझे बहुत दुख होगा जो मरेंगे तो उपर के लोग में चले जाएंगे और मैं ही पड़ा रहूँगा मुझे तो उसका रिजल्ट भगवदना ही पड़ेगा तो यह जनारदन का दूसरा आर्थ दा मैंटेनर अफ ओल लुविंग एटिटीज एक तो लोग का कष्ट दूर करने वाले दूसरा है मैंटेन करने वाले तो दूसरा इस प्रकार से बता रहें कि अर्जुन यह सोच रहा है कि आप तो जीवों का पालन करने वाले हैं सब को मरवा रहे हैं आप ऐसा कैसे हो सकता है को बैको सब जो रखषक है वही क्या हो रहा है भखषक तर ये कैसे हो रहा है? लगजा है कल्यूग आ गया है. ये कल्यूग का लक्षण है कि कल्यूग में जो रख्सक हैं वही बख्सक बनेंगे. आब देखोगे न्यूज में छोड़ छोड़े बच्चों के साथ में जो गलत काम हो रहे हैं. कौन करते हैं जनली उनके रिलेटिव्स उनके जानने वाले कोई भारे का वेक्ति आकर ऐसा नहीं वही रखसक ही भखसक बनते जा रहे हैं कल्यू का पहचान है यह बल्दे विद्या भुशन जो एक और आचारे हैं हमारे वो कह रहे हैं कि जनारदन का अर्थ जो मारने वाले हैं तो हमने बताए कि उनका ये मानना है कि आप मारने वाले हो लोग को मारना है तो ये आपका काम है आप मारो मुझे क्यों मरवा रहे हूं अर्जुन एक तरह से ये कहना चाह रहे हैं कि आपको मारना चाहिए ने आप जनार दन हो मैं थोड़ी हो तुम आप मारो आप तो यूद करी ने रहे और मरवा मुझसे रहे हो तो माबाद के यूद के बाद 37 सालों तक जो है पांडवा ने राज किया उसके बाद वो छोड़ दिया अब कहेंगे 37 तो बहुत होता है पर वो आज के लिए 37 बहुत है क्योंकि कल्यूग में उमर 100 साल है एवरेज जो स्टार्टिंग में अभी कुछ लोग है वीवे का 100 साल का बट अगर एवरेज माना जाए तो ये था और इसी परकार द्वापर का जो एवरेज था वो था दस हजार साल अब जिसकी उमर दस जार साल उसके लिए 37 इस क्या है है कुछ द्वापर का हजार था त्रेता का दस जार था और सत्यू का एक लाग था तो जिसकी उमर अगर हजार साल है उसके लिए 37 इस क्या है कुछ भी नहीं उसके लिए तो 2-3 साल के ब्राबर है क्या फायदा हुआ इतना लड़ाई करके इतने लोग को मार करके शिर्फ 37 इस बैठने के लिए तो अरजणाज कन्विक्शन इस देट ब्रीफ किंगली प्लीजर्स आर नोट वर्फ द सिन्फुल रियक्शन अव सफरिंग इन हैल फोर मिलियंस अवियर्स कुछ टाइम के लिए राजा की तरह जीना और बाद में हजारों लाकों साल तक नर्ग में शड़ना क्या फायदा है ये बुद्धी मानी नहीं है तो कहरे कि आज यदि मैं प्रेश के चक्र में फस गया तो स्रेश को अचिव नहीं कर पाऊंगा इसलिए कर मैं को कोई स्रेश नहीं दिखाई दे रहा है तो ये इसका ग्राफ है यू ज्यू तो जैनली लोग सोचते है कि हम भगवान को अड़ देए भगवान हमारी इच्छा पूरी करें कौन-कौन ऐसा सोचता है भगवान के पास जा गरब्थे हैं भवान हFORE ये चाहिए दे देना लेकिन अग्वान ना दे तो है ना दे तो क्या करते है? अगली बार से नहीं हम तो दूसरे मंदरी में जाएंगे वो आले भागवान वो माता ठीक है जनले लोग ऐसे करते हैं अज शीर जी ने शीर जी बताओ इतने साल से भोले का बर्त करें भोले ने कुछ दिया नहीं चलो हनुमान के पास चलते हैं अले हनुमान ने भी कुछ दिया नहीं अब लोग मांगते भी क्या बताओ हनुमान की पूजा करेंगे बोले मेरी साधी करा दो बचारे खुद भ्रहमचारी रहे हैं उनके पास पत्नी नहीं है उनसे जाके पत्नी मांग रहे हैं तो लोक सोचते हैं कि भगवान हमारे order को माने कभी कोई किसी कैसी इच्छा नहीं होती कि यार भगवान की हमें सेवा करने चाहिए, जो उनकी इच्छा हमको वो करना चाहिए, नहीं, general ऐसा कोई नहीं सोचता है सब यह सोचते हैं मैं जो चाहता हूं भावान को वो करना चाहिए, तो मैं उनको मानूँगा, नहीं तो मैं किसी दूसरे के बाचरा जाओंगा, भावान को फोलोर बनाने है क्या, competition चल रहा है, नहीं, मेरे फोलोर ज्यादा होने चाहिए, जैसे यहाँ पर नेता करते हैं, क्या करते हैं, नेता, नेता क्या थे, पैसा दो, भोट, मेरे ज्यादा होने चाहिए, पर भावान को ऐसी जुरूत, नहीं है, लोग यहीं नहीं समझते वास्त में, देवी देवदार भावान में डिफरेंस ही क्या है, तो अर्जुन में कैलकुलेट कर रहा है कि, नीचे में देखेंगे, लास्ट में, अर्जुनाज मैटरियल कैलकुलेशन, दिखा दे रहा है, यह, क्या लिख रहे हैं, अनेवल तो शेयर ओपुलेंस विन रिलेटिवस, सारे रिलेटिव उमर जाएंगे, तो मैं किसके साथ सेयर कर नहीं पाऊँगा, कि मेरे पास कितना ऐस्वर है, दिखा नहीं पाऊँगा, मेरे पास कितना धन है, तो मेरे तीनों लोकों का अगर सामराजर मिल जाएं उपर नीचे और यह प्रिथ्वी का भी, तो मैं यूद नहीं करूँगा, यह कंक्लूजन, मैट्रियल कल्कुलेशन उसकी, इस परिकार से, और स्पीचुल अंडर्स्टेंडिंग क्या होनी चाहिए, वह साइड में, क्रिशन वांट्स, यह क्रिशन चाहते हैं तो भक्त कुछ भी सिकार कर सकते हैं, और नहीं चाहते तो, पेड के निचे भी रह सकते हैं, और चाहें तो भव्य मंदरी के अंदर भी रह सकते हैं, that depends, do not complain, otherwise, if क्रिशन आ नो डिजायर, यदि Krishna कुछ देते नहीं है जो हम मांगते हैं तो वो कभी complain भी नहीं करते हैं कि भवान आपने दिया नहीं मैं तो इतने सालों से भक्ती कर रहा है तो इतने सालों से नाम ले रहा हूँ अब यह तक मेरी नोकरीन लगवाई आपने बताओ तो they don't complain क्यों? कई बार होता है कि हमको लगता कि मैं जो सोच रहा हूँ यह अच्छा है मेरे लिए बट भवान कुछ और प्लान है वो हो सकता है आपको उससे कुछ बहतर देना चाहते है या जो हम मांग रहे हैं हम उसको प्राफ्त करने के योग ना हूँ तीसरा समय कम है जल्दी जल्दी करेंगे तीसरा आर्गुमेंट अर्जू देते हैं sinful reaction कि पाप लगेगा मुझे अगर मैंने युद किया और इनको मार दिया तो क्या होगा? पाप लगेगा तो स्लोक संख्या 36 से लेके 44 तक तो यदि हम ऐसे आतताईयों का वद करते हैं तो हम पर पाप चड़ेगा अतय ये उचित नहीं होगा कि हम दित्राष्ट के पुत्रों तथाउन के मित्रों का वद करें हे लक्समी पती कृष्णे इससे हमें क्या लाब होगा? और अपने ही कुटम्बियों को मार कर हम किस प्रकार सुखी हो सकते हैं तो करें आतताई जो हैं कौन हैं? छे प्रकार क्यों होते हैं आतताई क्या करते हैं वो? तातपरे में पढ़ेंगे पहला है विश्देने वाला तो कौरवों ने विश्दिया भीवों को विश्दे के मारने का प्रयास किया घर में आग लगाने वाला लाक्षा गरेज में जलाकर मारने का प्रयास किया घातक हतियार से आकरमन करने वाला धन लूटने वाला उनकी प्रोपर्टी हडबली और जो वहाँ का जब वो यग किया था राज्श यग अगर उस समय पर जितनी भी धन आया था तो क्या किया सराइसरा लूट के ले गए दुसरे की भूमी हड़पने वाला चलो उस समय तो जीत लिया था जीवे में लेकिन बाद में तो देना चाहिए था न उस पर तो कबजा करके बैठे ही और प्राइस्त्री का अपरण करने वाला दुरपदी का अपरण करने का भी प्रियास किया गया था जब जैदर्थ जो की दुसराला का पती है दुसराला दुरुधन की बहन है तो दुरुधन था उसका जो जीजा हुआ तो दुबदी को किटनैप करके लेके जा रहा था जब वो जंगल में थे वन्वास में थे उस टैम पर तब भीम ने और अरजुन ने आकर उसको खूब पीटा था और उसको टकला बना दिया और बीच में उसकी बाल छोड़ दिये थे तो ऐसे आत्तायों का तुरंत वद कर देना चाहिए क्योंकि इनके वद से कोई पाप नहीं लगता है और ऐसे लोग को मारा जाता है तो उसमें कोई पाप नहीं लगता है लेकिन अरजुन क्या कह रहे हैं यदि हम ऐसे आत्तायों का वद करते हैं तो हम पर पाप चड़ेगा तो जब एक ती नेगेटिव सोचने लग जाता है तो सब कुछ उसको नेगेटिव ही दिखाई देता है तो कोड़ों ने छे के छे प्रकार के कारेखी हैं जो की आत्ताय करता है और ऐसे आत्तायों को मारने में कोई पाप नहीं लगता लेकिन फिर भी अर्जुन मारना नहीं चाहरा है वो कह रहा है कि मेरे को पाप लगेगा और दूसरा भवान का नामा इसमें आया है माधव माधव करत है मा मतलब लक्समी धव मतलब पती जो लक्समी के पती हैं वो है माधव तो आप तो लक्समी पती हैं आप तो माधव है तात्र भवाजे लिखते हैं अर्जुन द्वारा क्रिष्ण को माधव अत्वा लक्समी पती के रूप में संबोधित करना भी सार्थक है वह लक्समी पती क्रिष्ण को ये बताना चाहरा था कि वे उसे ऐसा काम करने के लिए परेरित ना करें जिस से अनिष्ट हो लास्ट लाइन में कि ऐसा काम करने के आप तो लक्षमी पती है ना आप ऐसा क्यों करवा रहे हैं कि मेरे पास लक्षमी चले जाएं लक्षमी जनली कहां रहते हैं जहां वैक्ति ने कुछ पुर्णय करम की होंगे और जब उसके पुर्णय खतम हो जा तो लक्षमी वहां से एक जगह नहीं रुपती वो वो इसली लक्षमी का दूसरा नाम है चंचला जो चंचल एक जगह टिके नहीं रह सकते टिकती वह एक जगही है और वो है भगवान के चर्णाओं में लक्षमी जी कहां सेवा करती हैं भगवान की चर्णाओं में फिर आगे यह तो हमने बताई दे कि कैसे कैसे उन्होंने किया है स्लोक्षम का 3737 में हे जनारदन यदेपी लोब से अभी भूचित वाले ये लोग अपने परिवार को मारने या अपने मित्नों से द्रोह करने में कोई दोस नहीं देखते किन्तो हम लोग जो परिवार के विनिष्ट करने में अपराद देख सकते हैं ऐसे पाप करबों में क्यों परिविर्ट हो तो अरजन कह रहा है कि देखो इनका तो दिमाग खराब हो गया है इनको तो पता नहीं कि हम क्या कर रहे हैं युद करने के उपर तो ले हुए है युद नहीं करना चाहिए अपनों से लेकिन हमें तो दिमाग है न हमार तो दिमाग काम कर रहा है न तो हम मान लोग हो तो नहीं कि एक व्यक्ति आपको गाली देता है तो आप भी अगर गाली देंगे तो दोनों में डिफ्रेंस क्या रहे गए है कोई तो बहुत ये लोग कर रहे हैं तो हम भी ऐसा ही करेंगे तो हम मेरे मंत्र क्या है हम तो जानते हैं कि ऐसा करने से पाप लगता है अपराध होता है इसलिए हम ऐसा नहीं करें तो इसलिए अर्जुन जो है युद नहीं करना चाहते हैं खेने की हमें जो छत्रिये हैं छत्रियों से आसा नहीं की जाती कि विबक्सी दल द्वारा युद करने या जुवा खेलने का अमंत्रन दिये जाने पर मना करें अईसी अनिवार्यता पर अर्जुन लढने से लिकार नहीं सकते क्योंकि उनको द्वोधन के का नने लिखते हैं चत्रिय को युद के लिए लिलका रहें तो उसको युद करना चाहिए नहीं तो फिर छत्रिय नहीं कहलाएगा और इसको जुए के लिए ललकारा जाए दो चीजों के लिए तो युद में पीट दिखा कर नहीं भागता है छत्रिय और जुए के लिए इसको ललकारा जाए तो वो शिकार करता है तो इसी बात को बता रहे हैं कि लेकिन अर्जुन अब भूल गया है कि मैं छत्रिये हूँ छत्रिये का रोल अपना भूल चुका है उसको अब क्या समझ में आ रहा है फैमिली तो कई बार वैक्ति करता हुए को भूल जाता है जैसे मान लो कोई जज है उसके बेटे ने कुछ क्राइम किया तो उसको क्या लगता है वो कोशिश करता है किसी ने किसी प्रकार से इसको बचाया जाए हाला कि उसको पता गलत है पर पुत्र का मोह जो है दितराष्टर भी जानते थे लेकिन पुत्र का मोह जो ऐसा था कि जिसकी वैसे वो कुछ नहीं कुछ कर पाए तो इसलिए चोथा जो आर्गुमेंट देते हैं कि destruction of family tradition हमारा कुल धर्म जो है वो क्या हो जाएगा नश्ठ हो जाएगा कुलक्षे प्नशंती कुल धर्मा सनातनहा धर्मे नश्ठे कुलम कृष्न अधर्मो अभी भवत्यूत कुल का नास होने पर सनातन कुलपरंपरा नश्ठ हो जाती है और इस तरह सेश कुल भी अधर्म में प्रिवर्थ हो जाता है तो करें जितने भी छत्रे युद करने के लिए आए हैं उस युद में वो सारे के सारे मारे जाएंगे तो बचेया कौन? केवल इस्तिया ही बचेंगे पुरुष तो सारे मारे गए ना युद में तो अब कोई वैक्ती घर में गाइड करने वाला नहीं है कोई पुरुष घर में नहीं है तो इस्तिया क्या है? freedom मिल जाएगे और फिर क्या होगा हे कृष्ण जब कुल में अधर्म प्रमुक हो जाता है तो कुल की इस्तियां दुसित हो जाती है और इस्तितों के पतन से हे व्रिष्णिवंसी अवांचित संताने उत्पन होती है तो अब इस्तियों के उपर कोई सठाना स्टार्ट कर देगे रोखनेवाद कोई है नहीं इस्तियों का क्या है कि वह बहुत जल्दी आकर्षित हो जाती है या कहें कि बहुत जल्दी उनको बहलाया फुसलाया जा सकता है इसलिए ये वैदिक संस्कृति में कहा गया कि उनको कभी भी अकेला या सवतंतर नहीं छोड़ा जाता है जब बच्पन में है तो पिता के सनक्सर में और जब उसका विवा हो तो पती के सनक्सर में और जब पती नहीं है तो पुत्रों के जब पुत्र बड़ा हो जाए तो पुत्र के सनक्ष्ट में उसको रहना चाहिए इंडिपेंडेंट नहीं तो इसलिए यहाँ पर कहने कि अगर वो इस्त्रियां जो है गलत रास्ते पर चलेंगी उनका जो स्त्रितव है सती होती थी, सती मतलब जो अपने धर्म का निष्टा से पालन करती अपने पती के लावा किसी और के बारे में नहीं सोचती है लेकिन आजकल तो मूवी देख करके तीवी देख करके कौन बहुत कम ऐसी होंगी जिनको हम सती कह पाएंगे और उसके उपर से भी ज़िसको फ्रीडम मिल जाए कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं है तो क्या होगा तो ऐसे इस तरियों से जब संताने उत्पन होंगी तो वो क्या होंगी? आववांचित आववांचित का रत है कि माल लोग छत्रिये तो होंगी पर गुण छत्रिये के नहीं होंगी तो जिस वण की है वण संकर उत्पन होंगे तो आववांचित संतानों की वर्दी से निश्य ही प्रिवार के लिए तथा पारीवारिक परमपरा को विनिष्ट करने वालों के लिए नारकिय जीवन उत्पन होता है और ऐसे पतित कूलों के पुर्खे गिर जाते हैं क्योंकि उन्हें जल और पिंडदान देने की क्रियां समाफ्थ हो जाती हैं आप देखो हर साल क्या करते हैं पिंदान करते हैं पित्र पक्स जब आता है तो लेकिन जब बच्चे ऐसे होंगे जो कि धार्मिक नियमों को मानेंगे ही नहीं पिंदान नहीं करेंगे पिंदान नहीं करेंगे तो उनको क्या होगा प्रोलम होगा किसको जो पित्र है जो उपर के लक्षन है अध्रम की कान लोग अत्यनत अहंकारी हो जाते हैं लोग इस्त्रियों में अत्यदिक आसक्त हो जाते हैं लोगों में नसे की लट अत्यदिक फैल जाती है एक कंगाल को भी अपनी कोडी का विमान हो जाता है थोड़ा सा पैसा आते ही फूल जाता है मेरे पास भी बहुत धन है इस्त्रियां पुर्सों के मन को हरने के लिए एक से एक आकरसक वस्तर पहनती है देखते हैं ओके समाज में वैविचार फैल जाता है लोगों में घुश लेने की आदत फैल जाती है भाई भतिजावाद जानते भाई भतिजावाद क्या होता है मेरा बेटा गदीव बैठेगा समझें गदीव कौन बैठेगा मेरा बेटा यह भाई बती जावाद योग्य वैक्ति को नहीं बैठाएंगे भई हमारा जैसे कांगरेश में क्या है यह भाई बती जावाद हमारी फैमिली से कोई हो ना जा रहे हैं चाक किसी काम का नियोना का रहा हो बैठे वई सामाने रूप से लोग उद्धंड हो जाते हैं लोगों में लोग की भावना बढ़ जाती है एक दुसरे को हर बात पर धोखा देने का प्रियास करते हैं हिंसा बढ़ जाती है लोग ब्रष्टाचारी होने के काण दुखी इस्त्रियों को और सहाय वस्ता में त्याग देते हैं बच्चों का पालन और उनकी रक्सा नहीं करते छोड़ के भाग जाते हैं अमेरिका में यही तो हो रहा था इसलिए तो हैंके लोग प्रिसान थे कि इस्तरियां संबंध बनाती जब बच्चे पैदा होए तब कौन संभालेगा पिता तो है नहीं पिता गायब तो गोर्मेंट के प्रबोज पढ़ता था उनका गोर्मेंट उसको टेक केर करते तो उसका खर्चा गोर्मेंट उठाती थी इसलिए गोर्मेंट ने बहुत स्पोर्ट किया बाद में जब यह मोमेंट प्रबाजे ने स्टार्ट किया और देखा कि लोग पिए इंदर यह नसे किया तो यह च्यार नियम जब फोलो करवाए जा रहे हैं तो फिर क्या हुआ गोर्मेंट बहुत एप्रिशेट की थी चीज़ को कि इतना पैसा दे के हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं यह फरी में करवा पा रहे हैं छोटे छोटे बच्चों को कई परकार से सताया जाता है निर्धन होने पर अच्छे स्वामी को भी सिवक छोड़ चला जाता है पैसा नहीं है तो भागज़ा हम कोई सिवा नहीं करेंगे हम केवल पैसे के लिए करते हैं थोड़े से पैसो के लिए लोग एक दुसरे से नफरत करते हैं और एक दुसरे को मार डालते हैं लोग अपने व्रिद माता पिता को घर से बाहर निकाल देते हैं यह किसके लक्षण है? अधर्म के हैं सारे के सारे? तो आप देख सकते हैं कि कितना अधर्म फैला हुआ है यहां तकी लोग सरीर को सुद करने के लिए स्नान करने में भी आलस का नुभव करते हैं अभी सर्दी आने वाली हैं? तो पता चलेगा कितने लोग सर्दीयों में नहाते हैं? नहीं आज तो बहुत ठंड है आज नहीं नहाऊंगा यह क्या है? अधर्म के लक्षन है तो अधर्म का पालन होगा तो क्या होगा? संताने भी ऐसी ही उत्पन होगी जो कि धर्म का पालन करने वाली नहीं होगी और फिर बाद में नरक में जाना ही है पर यहां रहते भी नरक मिलेगा कई वाई लोग इसी प्रित्वी पर सौग भी है नरक भी है तो यहां भी लोग नरक का जीवन जीएंगे, नरक के ही समा, नरकाएव, 41 हसलोग में क्या है, संकरो नरकाएव, नरक जैसा ही जीवन, जो उनको जीना पड़ेगा, यहां रहते हुए भी, कई लोग को आप देख सकते हैं, नरक देखना तो हस्पिटल में जाके देख सकते हो, हस्पिटल असली नरक है, किसी के नाक में सुई गुशा रखी है, किसी के हाथों में, पैरों में, पूरे हर्ट में, कहां कहां क्या-क्या, पाई पे गुशा देते ह इस नर्क और एक भागवत महात्म जो है उसमें एक स्टोरी आती है कि एक ब्रह्मन था और उस ब्रह्मन का नाम था आत्म देव उसकी पतनी थी जिस का नाम था धांदली और वो थोड़ी सी अलग टाइप की स्ट्री थी उसका कोई संतान नहीं थी अभी आत्म देव ब्रह्मन जो किसी सिद्ध महात्मा से भेट हुई उसने कहा कि अगर फंतान चाहिए तो ये फल जो अपनी पतनी को खिला देना वो गरवती हो जाएगी अब जा कि अपनी पतनी को दिया पतनी ने क्या किया उसने सोचा अगर मैं गरवती हो गई तो पेट फूल जाएगा मेरा फिर मैं मोटी हो जाओंगी फिर मैं भाग नहीं पाओंगी लोग चोर लुटे रहे डाकू आ गए तो मैं और फिर जब बच्चे को जरम देते हैं तो बहुत पेन होता है मैं इतना नहीं करूंगी ये सोच कि उसने क्या किया अपनी बहन को बताया और उसकी बहन भी वैसी निकली उसकी बहने का अच्छा ऐसा करना मैं अपना बेटा जो है तो तेरे को दे दूंगी मेरा होना ही था और गाएं को लड़का हुआ कान उसके गाएं जैसे लेकिन शरीर लड़के जैसा और इसको कुछ नहीं हुआ यह तो पेट पे बाहन के घूमती थी और जब टाइम आया तो इसने क्या किया बाहना बनाया के अपनी बहने के घर से लेगी गए और वहां से फिर उसका बच्चा जो है उसको लेके के आ गई अब वो जो बच्चा था उसका नाम हुआ धुन्दुकारी अब ये धुन्दुकारी इतना महान वैक्ती निकला कि लगा सारे गल्थ काम करने पढ़ गया लड़कियों के चकर में लड़किया भी क्या व्यश्याओं के चकर में पढ़ गया और पिता ने बहुत समझाया लेकिन कुछ समझानी तो पिता घर छोड़के चला प्रेशान हो कि भया घर तो नरक जैसा घर से छोड़के चलो जंग जंगल में चलो, छोड़ो घर बार, चलो हरी दिवा, निकल गया हो तो, अब बची मा, अब ये क्या गड़ता, रात को, अब घर पे मा के लिए, मा को खूब कूटता था, खूब पीटता, बता धनका चुपा गर रखा, बता, नहीं तो तो इतना मौर में, बता, अब बता ये मा को ऐसा लगा कि मैं तो नरक में रह रहे हूँ, और फिर, कूए में, खूद के, मा भी गई, अब कोन रोकने वाला है, मा बाप चले गई, अब वैश्याओं को घर लेके आ गया, अब वैश्याओं की इच्छापूरती के लिए, जाता सब काम करता, लूट पाट करना, डक सब करता, बाद में वैश्याओं के चकर में हम भी फसेंगी, किसीने किस दिन, सब ने मिल करके प्लान बनाएके, उसका गलाप दबा के, मारा, और वहीं गाड दिया, उसे कुए में, खतम, अब वो बन गया भूत, और तब इसका भाई जो है, जो वो जो गाई से, जिसका ज वो आया और उसने फिर भागवत कथा किया, और साथ दिन इसने भागवत सुना, और प्रेत की योनी से ये मुक्त हो गया, लेकिन कहने का था कि नर्क जैसा ही जीवन, इसके माता-पिता को भी मिला, और इसको भी वहीं पर भूत पेजाज की जो योनी में रहा, चाहता दुख्सम शरीर है न, किसी को टच करना चाहे करने सकता, खाना चाहे खाने सकता, तो करेजिए संसार भी नरक जैसा हो जाता, तो कभी-कभी पित्र गण जो पाप करते हैं, तो इसके लिए जो वनसज है, अगर वो कुछ पुर्णय करम नहीं करते हैं, तो फिर उनको पाप भोगना पड़ता है, और लास्ट है, ये तीन स्लोग है, 41 तक हुआ है, जो लोग कुल परंपरा को विनस्ट करते हैं, और इस तरह अवांची संतानों को जनम देते हैं, उनके दुश करमों से समस्त प्रकार की सामुदाय की योजनाय तथा पारिवारे कल्यान कारिया विनस हो जाते हैं, तो समाज में भी विस्ताखत खराब हो जाती है, और परिवार का तोहलत वैसे ही खराब होगा, इसलिए है प्रजापाला कृष्ण, मैंने तो गुरु परंपरा से सुना है, कि जो लोग कुल धर्म का विनास करते हैं, सदय और नर्क में वास करते हैं, तो जो गुरु परंपरा से, तो ऐसा होता है, जब लस्ट जो है न, लस्ट, जिसको बोलते है काम, ये काम जब बुद्धी के अंदर घुज जाता है, तो बुद्धी ऐसे आर्गुमेंट देती है, सास्तरों से देगी, कि नहीं तुम सही कर रहे हो, वो गलत काम को भी सही ठहराए कि जब लस्ट, लस्ट जो ती इंजेगर रहता है, आगे तीसरे चैप्टर में हम पढ़ेंगे, कहां-कहां, इंद्रियों में, मन में और बुद्धी में, जब बुद्धी में घुज जाता है, तो कोई इलाज नहीं है, लेकि उसे पहले गर है, तो इलाज है, जब कहते हैं कैंसर, फर्स्टेज, सेकंड स्टेज, लास्टेज आगे, अब कोई इलाज नहीं है, लेकि फर्स्टेज पहले रोका जा सकता है, उसको, सीमिलर नहीं, इसलिए अरजुन के अंदर में घुज गया, कि मैं बस नहीं करना है, तो कैसे ने कैसे मैं, क्या करूं, कहीन कहीं से सुना हुआ है, अपने मन से मैं यहाँ पर नहीं कह रहा हूँ, तो इसलिए है जनार्दन, आप तो लोग का पालन करने वाले हैं, कल्यान करने वाले हैं, आप ऐसा कार्य क्यों करवा रहे हैं, कि जिस से हमें नरक में जाना पड़े, तो 28 प्रकार के नरकों का व कि लाश्ट चैप्टर में इसका वर्णा मिलता है 28 प्रकार के वर्णा नर्कों का उसके अलाव भी बहुत सारे नर्क हैं और फिर कहते हैं कि ओह कितने आश्चरे की बात है कि हम सब जगन्य का पाप करम करने के लिए उद्यत हो रहे हैं राजे से को भोगने की इच्छा से परिरित होकर हम अपने ही समद्यों को मारने पर तूले हुए हैं तो यह तो बड़े आश्चरे की बात है कि थोड़े से राजे के लिए राजे सुख के लिए हम इतना पाप करम कर रहे हैं कि बाद में हमको नरक में जाना पड़ेगा और अभी समझ में भी नहीं आ रहा है इसी को समझ भी नहीं पा रहे हैं इसलिए यदि सस्तर धारी धरितराष्ट के पुत्र मुझ निहत्य और रण भूमे में परतिरोद ना करने वाले को मारें तो ये मेरे लिए श्रेश कर होगा तो अरजुन ने अपने हथियार खड़े कर दिये है हाथ खड़े कर दिये बहुते इससे बहतर तो ये है कि ये मेरे को मार दे जब मैं युद नहीं कर रहा हूँ क्योंकि युद करते वे अरजुन को हराना भी इतना असान नहीं होगा किसी के लिए और मैं अब युद नहीं करूँगा और ये मेरे को मार देंगे तो मेरे लिए वो ज़्यादा अच्छा है तो यहाँ प्रशन ये उड़ता है कि अरजुन यदि मरना ही चाहते हैं अपने सस्तर के द्वारा ही वद कर सकते हैं तो वे ऐसा क्यों चाहते है कि ये आपने सस्तर से अपना वद करेंगे तो आत्म हत्या का पाप लगेगा और ये भी एक महा पाप है सूसाइड करना भी अपने आप्में एक पाप है इसलिए अर्जून पापों से बचना चाहता है और च्छत्रिय नियमोग अंसार क्या होता है यदि को युद मे मारा जाता है दूसरा वैकती युद मे मार दे तो फिर उसको उपर के सब लोग की प्राप्ति होगी तो इसलिए चाहता है कि इस प्रकार से अर्जुन बोल देता है तो संजय कहते हैं कि युद भूमे में इस प्रकार कहेकर अर्जुन ने अपना धनु सरबान एक और रख दिया और सोप संतप्त चित से रत की आसन पर बैठ गया तो ये भगीता का पहले ध्याय गांतिम स्लोक है इसमें धन्जे धितराष्टर से बता रहे हैं कि अब अर्जुन युद नहीं करना चाहते हैं उन्होंने अपना निश्य कर लिया है ये क्यों ऐसा क्यों बता रहे हैं क्योंकि धितराष्टर ने पूछा था कि मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या किया तो दोधन ने क्या क्या बताया अब बता रहे हैं कि पांड़ों के तरफ से मुखर उपसी अर्जुन थे तो अर्जुन ने क्या किया युदना करने का प्लान कर लिया है और अब वो बैठ गए है हाला कि अगले चैप्टर में फिर बताएंगे कि ये बात सुनके थोड़ा सा खुश हुए कौन देतराष्ट रहे है कि युद नहीं करेगा वाह मज़ा आगया अब तो मेरे बच्चे वैसे जी जाएंगे लेकिन संजय बताएंगे कि तुम्हारे प्लानों के उपर पानी फिर गया है अर्जुन को भगवान रेड़ी कर रहे हैं युद करने के लिए तो ये इन चीजों से क्या समझने को आया और कर्कूरूड किया जाए तो क्या समय आ रहा है इस अपनी सैंसिस के लिए अपना लटना नहीं चाहता है उसकी जुड़ी के लिए वो लटना नहीं चाहता है अपनी जो अच्छा है है ओके और ये आप लोग कर सकते हैं ये क्यूस्टन भी था हमने क्यूस्टन से दिये थे न तो उसमें एक प्रश्न ये है कैसे डिगरेडेशन होता है तो ये चीजे तो बहुत कुछ है बताने कि कुल धर्म नष्ट हो जाएगा और ये धर्म का पालन नहीं हो गया वैसे बता जाएगे 16 संसकार होते हैं एक होता है अंतिम संसकार उसको सब कोई पता है कि अंतिम संसकार होता है जहां कि राम नाम सत्य होता है लेकिन उससे पहले भी 15 संसकार होते हैं एक बच्चप गर्ब में स्थापन करने से पहले ही जब इस्त्री और पुरुष बच्चा उत्पन करने की सोचते हैं तो उस समय पे जो प्लानिंग है गर्बधान संसकार उसको बोलते हैं फिर उसके बाद जब तीन महिने की जब इस्त्री प्रगनेंट होती है तब एक संसकार है फिर सीमंतम संसकार है बच्चे के जनम से पहले ही फिर बच्चे की बुद्धी के डेवलोप्मेंट के लिए संसकार है फिर जब जनम हो जाया तो नाम करन संसकार है फिर इसको पहली बार कुछ खिलाया जाता है अनपराशन संसकार है घर से पहली बार बहर लेके जाते हैं वो संस्कार है तो ये 16 संस्कार है मुख्य रूप से वैसे तो 40 हैं पर major 16 है पर कितने लोग करते हैं इनको फिर कहते हैं दिमाग नहीं बच्चे के अंदर क्योंकि उसकी फिर ऐसे ही होंगे बंदरों जैसे बंदर क्या होता है वो बंदरियों के साथ रहते हैं आज उस बंदरी के साथ में कल उसके साथ हैं ओके तो यह आपको भेज दिया गया था question paper तो इसको complete कर लिजिएगा फिर exam होगा यह first का करना है first chapter का ही ठीक है Hare Krishna किसी यह कोई प्रश्ण है समय से पहले कोई शरीर को छोड़ देता है आतम हत्य करने का पाब लगेगा उसके लिए तो उसको सजा मिलेगे ही फिर इसके बाद उसको पितर लोग में रहना पड़ेगा पितर लोग कहते हैं पितर लोग भी वहाँ पर सरीर नहीं मिलता है सुक्सम सरीर में ही रहता है वैक्ती और जब तक कि उसका समय पूरा नहीं हो जाता है तब तक उसको स्थूल सरीर नहीं मिलेगा स्थूल सरीर मतलब जो पंच महाभूतों से बनावा सरीर है और उसको वेट करना पड़ेगा सूटेबल सरीर प्राप्त करने के लिए फिर जब उसका समय आएगा तब उसको वो सरीर मिलेगा और जितना सरीमान लो मनुष्य सरीर में उसको 50 साल जीने थे सूसाइड कर लिया 20 साल में अब 30 साल फिर से मनुष्य के सरीर में आना पड़ेगा हो सकता था उसके बाद उसका मुट्टी हो जाती लेकिन अब 30 साल और लेट होगा और वो जो टाइम पर जयतना वो वहाँ पर रहेगा वो एक्स्ट्रा है तो उसका जिस सरीर को छोड़ा है वो सरीर उसको फिर से प्राप्त करेगा उतने समझ तक उस सरीर में रहना ही पड़ेगा वो बच नहीं सकता उससे सूसाइड करके नहीं बच सकता फिर दोबारा से उसको वैसे सरीर मिल जाएगा ओके तो कौन कौन जा रहा है रिंडावन